दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना चैनल टू toy में। आज बहुत दिन के बाद चलो चलते हैं वो ही भूतिया जंगल में। हाँ दोस्तों, वो ही भूतिया जंगल जो जंगल केले की पेड़ से घिरा हुआ है, उस जंगल के सामने हम आ भी चुके हैं। देखो दोस्तों, हमारे सामने ही दिख रहा है वो ही भूतिया जंगल। यहाँ पे बहुत ही अजीब अजीब कुछ घटता है दोस्तों। बहुत दिन बाद आए इस जंगल में खिलौना ढूंढने आए हैं। यहाँ पे हमें बहुत सारे खिलौने मिल चुके हैं बहुत दिन पहले। तो चलो दोस्तों, जंगल में चलते हैं और खिलौना ढूंढते हैं, देखते हैं आज हमें क्या-क्या खिलौना मिलने वाला है यहाँ पे। देखो दोस्तों, हर तरफ आपको सिर्फ केले के ही पेड़ दिखेगा। देखो, केले की पेड़ के सिवा और कुछ नहीं दिखने वाला, क्योंकि ये केले की खेत है दोस्तों। तो चलो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आज हमें पहले कौन सा खिलौना मिलते हैं। अभी तक तो कुछ भी नहीं दिख रहा है यहाँ, तो हमें अभी तक कुछ ना कुछ दिख जाता था पहले। तो बहुत दिन के बाद आए ये शायद आज यहाँ पे, यहाँ पे तो खिलौना दिख गया। देखो दोस्तों, वहाँ पे खिलौना दिख रहा है। तो चलो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं ये कौन सा खिल, अरे भाई साहब, दो खिलौना मिल गया। देखो यहाँ का आने का फायदा देखो दोस्तों, यहाँ का आने का बहुत फायदा है दोस्तों। यहाँ पे हमेशा खिलौना मिलता है। मैं डर की वजह से यहाँ पे बहुत दिन नहीं आया था दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे बहुत अजीब अजीब कुछ दिखा है, आवाज़ सुना है हमने। आप लोगों लोगों ने भी सुना शायद, जो मेरे दोस्त पहले से मेरे वीडियो फॉलो करते हो उसने शायद दिखा है, सुना है। तो दोस्तों देख लो, ये ट्रॉली वाला tractor मिला है, वो भी सामने का व्हील के बिना। शुरू हो गया व्हील के बिना खिलौना मिलना दोस्तों। यहाँ पे हमेशा अच्छा अच्छा खिलौना मिलता था, आज पहले ही हमें टूटा फूटा खिलौना मिला। टूटा फूटा तो नहीं बोल सकते दोस्तों, इसका सामने का जस्ट व्हील गायब है। तो चलो दोस्तों, इसे हम लेते हैं और साइड में रखते हैं, और वो कौन सा खिलौना हमें दिखा था वो हमें वहाँ से निकालना है दोस्तों। देख लो, ये देखो यहाँ पे खिलौना पड़ा हुआ है। तो चलो दोस्तों, खिलौना को बाहर निकाल लेते हैं। ये क्या चिपका हुआ है, क्या पता क्या चिपका हुआ है। अरे दोस्तों, ये तो cng auto, अरे भाई साहब वो देखो, ये देखो मिला है ये, वो देखो सामने क्या दिख रहा, अरे वो देखो वहां पे खिलौना। अरे कितने सारे खिलौने भाई, यहाँ तो आने में मजा आ गया दोस्तों। ये देखो, ये तो कोई कचरा है। तो दोस्तों देख लो, अरे इसका तो एक भी व्हील नहीं है। पहले मिला है ट्रॉली वाला tractor, वो भी टूटा हुआ, और ये तो बिल्कुल खाली है नीचे। देखो दोस्तों, एक भी व्हील नहीं है। बाकी कंडीशन तो मुझे बढ़िया लग रहा है, इसका कलर कॉम्बिनेशन तो बढ़िया है, ग्रीन येलो ब्लैक, वाह बहुत बढ़िया एक cng auto rickshaw मिल चुका है। तो चलो इसे भी हम साइड में रखते हैं और देखते हैं ये कौन सा कौन सा खिलौना है। पहले हम ये बड़ा वाला कलेक्टिंग बाकेट देख लेते हैं दोस्तों। ये बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, बट रेड कलर में बहुत ही बढ़िया लग रहा है। तो चलो देख लो दोस्तों, बाकेट के अंदर तो बहुत सारे व्हील्स है। इसमें क्या वो tractor का व्हील है? शायद हो। तो चलो दोस्तों, बाकेट के अंदर बहुत सारे व्हील मिला है हमें, क्या पता किसका व्हील है हमें पता नहीं अभी तक। तो चलो बाकेट को साइड में रखते हैं और देखते हैं ये कौन सा कौन सा खिलौना है यहाँ पे। ये देखते हैं दोस्तों, पहले ये देखो, ये हमें क्या मिला है, ये कौन सा कार है भाई? तो बढ़िया ही लग रहा है देखने से भी। इसमें तो कोई खराबी नहीं दिखा है अभी तक, अभी तक कोई खराबी नहीं दिख रहा है दोस्तों। बहुत बढ़िया एक कार मिला है, शायद नैनो, ये नैनो कार है दोस्तों, नैनो की तरह ही तो लग रहा है। येलो कलर में बहुत ही बढ़िया लग रहा है दोस्तों, एकदम रियल कार की तरह ही लग रहा है। अरे दरवाज़ा खुल, हाँ दोस्तों ये देखो, इसका तो दरवाज़ा भी खुलता है, शायद सभी का दरवाज़ा खुलता है। देख लो, हाँ दोस्तों सब चारी ओर का देखो, चारी साइड का ये दरवाज़ा खुल रहा है। तो ये नैनो भी बहुत बढ़िया कंडीशन में मिला है, बहुत क्या बहुत ही बढ़िया कंडीशन में मिला है। तो चलो चलो नैनो को साइड में रखते हैं auto rickshaw के पास और देखते हैं ये कौन सा खिलौना है। ये कौन सा खिलौना है भाई? ये तो रिक्शा है। ये देखो लिखा भी हुआ है रिक्शा। रिक्शा तो बढ़िया कंडीशन में है, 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 है बढ़िया कंडीशन में था दोस्तों। इसमें अरे भाई साहब वो देखो वहां पे भी खिलौना दिख रहा है। इसमें क्या प्रॉब्लम था दोस्तों, आप लोगों ने शायद नोटिस किए ही होंगे, मैंने अभी अभी नोटिस किया इसका हैंडल नहीं है। हैंडल के बिना तो रिक्शा नहीं चल सकता है दोस्तों। तो चलो हैंडल तो मुझे यहाँ पे एक दिखा था शायद, हाँ दोस्तों ये देखो, ये देखो यहाँ पे ही है हैंडल। तो चलो गुड न्यूज़, हमें हैंडल मिल चुका है। बाकेट के अंदर उठा लेते हैं सभी खिलौना को दोस्तों। तो चलो बाद में देखेंगे इसमें किस किस का व्हील मिलता है बाकेट के अंदर। चलो बाकेट में तीन खिलौना ले लिया और ये देखो यहाँ पे हमारा पहला वाला ट्रॉली वाला tractor यहाँ पे पड़ा हुआ है, इसे भी उठा लेंगे। उठा लिया तो चलो बाकेट के अंदर ले लिया। तो चलो एक बार ध्यान से और ढूंढ लेना है हमें, यहाँ पे क्या कुछ है, ऊपर देख लेना है थोड़ा दोस्तों। ऊपर भी बहुत कुछ होता है, नीचे तो कुछ नहीं दिख रहा है, ऊपर बहुत कुछ होता है, ढूंढना पड़ेगा। अरे देखा देखा दोस्तों, मैंने बोला था ये पॉइंट हमेशा हमें ऊपर में कुछ खिलौना देता ही है, हमेशा कुछ ना कुछ ऊपर हमें मिलता है खिलौना। यहाँ पे आकर इस पॉइंट पे नीचे भी खिलौना मिलता है, ऊपर भी मिलता है। देखो ऊपर पे मिल चुका है, पर इसे उतारना बहुत ही मुश्किल होगा शायद। देखो दोस्तों बहुत ही ऊंचा है दोस्तों, यहाँ पे मच्छर भी बहुत है क्योंकि बारिश हुआ था, बारिश की वजह से मच्छर आ गया। तो चलो दोस्तों देख लो, हाँ हाथ तो आ गया, पर इसे कैसे उतारूं? अरे भाई आजा आजा, आ गया दोस्तों। ये तो मुझे, अरे इसका तो प्रॉब्लम तो अभी अभी पता चला है, इसका प्रॉब्लम है सामने का व्हील नहीं है दोस्तों। किसी का भी आज के सामने का व्हील नहीं मिल रहा है।
वो हमें पहले ट्रॉली वाला tractor मिला था, उसका सामने का व्हील खुला हुआ था, और auto rickshaw तो मिला था, उसका तो एक भी व्हील नहीं था, शायद बाकेट के अंदर व्हील हो। तो चलो दोस्तों देख लीजिए, ये हमें एक्सक्यूवेटर मिला है, वो भी सामने का व्हील के बिना। बाकी कंडीशन तो ठीक था, इसका साइड का हैंडल खुल गया था, मैंने यहीं पे ही अटैच कर दिया। तो चलो दोस्तों बाकेट के अंदर ले लेते हैं। और वहाँ पे हमें कुछ दिखा था, तो अरे भाई साहब ये नहीं दिखा था अभी तक। ये कौन सा खिलौना है? ये तो मुझे देखने पर ही डॉगी लग रहा है। अरे डॉगी मिल चुका है, देखो दोस्तों डॉगी है। वाह दोस्तों ये डॉगी तो बहुत प्यारा है। देखो इसका मुखड़ा देखो, बहुत ही प्यारा है, क्यूट सा पपी है दोस्तों। देखो बहुत ही बढ़िया लग रहा है देखने पर ही। तो चलो इसे बाकेट के अंदर ले लेते हैं। बाकेट के अंदर ले लिया। और वो सामने कौन सा, अरे भाई ऊपर तो आप लोगों ने नोटिस ही नहीं किया, मैंने भी नहीं किया था। सामने जाने वाले थे, देखो जाते ही हमने कुछ देख लिया पेड़ के ऊपर। तो चलो इसे यहीं पे रखेंगे। ये देखो ये सामने कौन सा खिलौना है भाई। अरे भाई उफ दोस्तों बहुत ही गर्मी लग रहा है। और सामने देखो मच्छर देखो दोस्तों, शायद कैमरा में आ रहा है, क्या पता। मेरे सामने बहुत सारे मच्छर है, तो चलो मच्छर को उड़ने देते हैं। और ये कौन सा खिलौना है फटाफट निकाल लेते हैं। ये देखो नीचे तो ये पड़ा हुआ है, पर मैंने ऊपर नोटिस किया, देखो एक झुला हुआ है और वो देखो दो झुला हुआ है, सेम टू सेम। शायद वो ऊपर वाला किसी खिलौना का ही पार्ट होगा, शायद खुल के यहाँ पे पड़ा हुआ है। तो चलो दोस्तों इसे हम बाकेट के अंदर ले लेते हैं। उससे पहले यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, oil tanker truck. दोस्तों शायद ऊपर एक ट्रक है जिसका टैंक है ये। तो ट्रक तो मुझे नीचे से ही देखकर ही पता चल रहा था ये तो कौन सा ट्रक है, ये कौन सा ट्रक है भाई। यहाँ पे तो पुलिस लिखा हुआ है ऊपर, पर यहाँ पे oil tanker तो किसी तरह, अरे ये सिटी पुलिस ट्रक है दोस्तों, ये इसी का पार्ट नहीं है, शायद इसी का पार्ट है। देखो ऊपर का पार्ट खुला हुआ है, शायद इसी का ही पार्ट होगा वो oil tanker. तो चलो देख लो सिटी पुलिस ट्रक मिला है, वो भी व्हील के बिना। दोस्तों व्हील के बिना मिला है। व्हील तो बाकेट के अंदर हमें दिखा था, शायद इसी कलर का व्हील था। ये देखो ये घूमता भी है। तो चलो घुमा लिया और इसे हमने यहाँ पे रख दिया। तो चलो बाकेट के अंदर हमने भर लिया। और ये कौन सा खिलौना है, इसे भी हमें निकालना है जल्दी से। तो चलो ये देखो यहाँ पे ट्रक लिखा हुआ है सुपर पावर, शायद वो oil tanker इसी का ही है। तो घर चल के आप लोगों को दिखाएंगे, अटैच होगा तो दिखाएंगे और नहीं होगा फिर भी दिखाएंगे। ये देखो इसका भी पीछे का व्हील नहीं है। तो चलो हमें तो आज बहुत सारे खिलौने मिल चुके हैं। देखो बाकेट हमारा फुल भी हो चुका है।
खिलौना तो मिला है, किसी किसी का व्हील गायब है। हमें सिर्फ एक ही खिलौना मिला था दोस्तों, एक ही, ओ सॉरी एक नहीं दो खिलौना मिला था। एक था हमारा नैनो, दूसरा था हमारा डॉगी, छोटू सा पापी। तो चलो दोस्तों देखो बाकी सारे खिलौना हमें अटैचमेंट करना पड़ेगा। चलो घर चल के अटैचमेंट करते हैं। अभी के लिए क्या करना है दोस्तों, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को ज़रूर लाइक कर दो। आप लोगों को हम घर जाके अटैचमेंट करना सिखाएंगे। हमारे चैनल आप लोगों के लिए हर रोज़ ऐसे ही मज़ेदार वीडियो लाते रहते हैं। प्लीज़ हमारे साथ परमानेंट जुड़ने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। मज़ेदार मज़ेदार वीडियो हर रोज़ आपके लिए आता रहेगा। तो चलो मिलते हैं घर जाके, तब तक के लिए बाय दोस्तों, बाय बाय। तो चलो दोस्तों देखो हम घर भी पहुंच गए। कितने सारे खिलौने मिले थे हमें वो ही पुराना वाला जंगल में दोस्तों। हाँ दोस्तों वो ही भूतिया जंगल जहाँ पे हमें बहुत सारे अजीब अजीब कुछ दिखता था, पर अभी नहीं दिख रहा है। क्यों दिख नहीं दिख रहा है हमें पता नहीं। तो चलो एक काम करते हैं, फटाफट हम बाकेट को, बाकेट में से सारे खिलौने अनलोड कर लेते हैं दोस्तों। तो चलो फटाफट करना है क्योंकि दोस्त लोगों को सिखाना है बहुत कुछ। आज तो बहुत कुछ सीखना बाकी है दोस्तों, ध्यान से देखना दोस्तों, आज आप लोगों को बहुत कुछ सीखने मिलेगा। देख लो दोस्तों हम ऑलमोस्ट सारे खिलौने बाहर निकाल भी लिए। तो चलो बाकेट को हम सीधा कर देते हैं। ये देखो बाकेट के अंदर कितने सारे व्हील है। तो चलो सबसे पहले किसे हमें अटैच करना है, सबसे पहले हम अटैच करेंगे हमारा ये cng auto rickshaw को। Auto rickshaw का प्रॉब्लम था दोस्तों, देख लो तीनों व्हील गायब था। Auto rickshaw का व्हील हमें ढूंढना पड़ेगा बाकेट के अंदर। तो चलो देखते हैं auto rickshaw का व्हील कौन सा है। छोटू सा व्हील होगा, मुझे तो लग रहा है ये और ये। हाँ दोस्तों ये दो मुझे लग रहा है ये पीछे का व्हील है auto rickshaw का, और सामने का व्हील शायद ये है दोस्तों। देख लो क्यों मैं बोल रहा हूँ ये है व्हील। ये देखो सामने क्या दिया हुआ है, एक छेद यहाँ पे और ये देखो दूसरी छेद। तो इस दो छेद में ये, ये इन जैसा ही व्हील जा सकते हैं और दूसरा किसी व्हील यहाँ पे नहीं जा सकेगा। ये देख लो दोस्तों, ये अगर ऐसे बैठा हो तो कैसे चलेगा, नहीं चलेगा दोस्तों, ये नहीं चलेगा। तो चलो इसे हम निकाल लेते हैं और पहले हम सामने वाला व्हील ही अटैच करेंगे, क्योंकि इसे थोड़ा बच्चे लोग आप लोग मुश्किल समझते होगे, क्यों मुश्किल नहीं है, आसानी है दोस्तों। देख लो, ये देखो इन दोनों छेद में जस्ट हल्के हाथों से ऐसे खोलना है। ये देखो इस उंगली से जस्ट इसे खोलना है और हल्के हाथों से व्हील को बैठा कर दबा देना है दोस्तों, जिससे कि ये बैठ जाएगा। ये देखो ये व्हील अटैचमेंट कंप्लीट हो गया। तो चलो पीछे वाला व्हील हम फटाफट अटैच कर देते हैं। ये ही है पीछे वाला व्हील, एकदम कंफर्म है दोस्तों ये। हाँ दोस्तों देख लो, मैंने एकदम सही बोला था, ये व्हील इसका है। देखो जच रहा है कि नहीं, बहुत ही ज़्यादा जच रहा है। तो चलो दोस्तों इसे हम ऐसे उल्टा के ये दूसरे वाला व्हील भी यहाँ पे अटैच कर देते हैं दोस्तों। ये देख लो, हाँ दोस्तों ये attachment बिल्कुल कंप्लीट हो गया दोस्तों, ये बिल्कुल कंप्लीट हो गया, ये बिल्कुल नया हो गया। तो चलो नया हो गया तो इसे हम साइड में रख देते हैं। ये देखो एक खिलौना हमारा कंप्लीट हो गया। अब है हमारा दूसरे खिलौने की बारी। ये देखो ये है हमारा एक्सक्यूवेटर। इसके जस्ट हमें सामने का व्हील अटैच कर देना है, जिससे कि ये बिल्कुल नया हो जाएगा। तो इसका सामने का व्हील तो मुझे दिख रहा है, ये देखो इसका पीछे का व्हील ऐसा ही सेम टू सेम व्हील इस बाकेट के अंदर है। तो चलो इसे खोल लेते हैं। पहले इन छेद में से ये रॉड को डालना है। ये देखो ये रॉड इस छेद में डालना है और दूसरी साइड से निकाल देना है दोस्तों। ये देखो ये निकल गया। ओ नो दोस्तों देखो मैंने उस वक्त हल्के हाथों से दबाया था, इस वजह से auto rickshaw का व्हील खुल गया था एक साइड का। तो चलो अभी यहाँ पे ही कर देते हैं attachment. ये देखो थोड़ा दबाना है, देखो attachment कंप्लीट हो गया। ओ नो फिर से ये फिर से खुल रहा है। तो चलो शायद हमें थोड़ा जोर ही लगाना पड़ेगा दोस्तों। ये देखो ये कंप्लीट हो ही गया, ये खुल गया दोस्तों। ये शायद प्रॉब्लम है इसमें, ये छेद थोड़ा लगता है बड़ा हो गया। तो चलो कोई बात नहीं, घर जाके हम ग्लू से इसे अटैच कर देंगे। अभी के लिए हल्के हाथों से लगा के छोड़ देना है। तो चलो auto rickshaw को छोड़ दिया। यहाँ पे हमें ये जस्ट इसका और एक व्हील बाकी है, इस रॉड में जस्ट इस व्हील का छेद को डाल देना है। देखो देखो ये देखो ये अटैच हो गया दोस्तों, ये बिल्कुल कंप्लीट हो गया। इसमें और कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। ये एक्सक्यूवेटर बिल्कुल नया हो गया। तो चलो एक्सक्यूवेटर को भी हम साइड में रख देते हैं। ये देखो इस साइड में रख दिया और इसे हम थोड़ा खोल देते हैं। ये देखो ऐसे नीचे कर देते हैं, कर दिया। तो चलो प्रॉब्लम सॉल्व दोनों खिलौनों का। अब तीसरा खिलौना है हमारा जो attachment करना है। मुझे ये डाउटफुली ये oil tanker ट्रक लिखा हुआ है इसमें, इसे शायद इसी जगह में रहना चाहिए, क्योंकि देखो देखने से ही लग रहा है इसी का ही पार्ट है। देखो दोस्तों एकदम कंफर्म है इसी का ही पार्ट है। तो चलो ये देखो इसमें चार ग्रुप दिया हुआ है, एक दो तीन चार, ये क्लिप है दोस्तों। और ये देखो यहाँ पे चार ग्रुप दिया हुआ है, एक दो तीन चार। इस क्लिप को हमें जस्ट यहाँ पे बैठाना है। देखो ये स्टिकर वाला साइड इसका पीछे का साइड है दोस्तों। तो चलो इसे यहाँ पे बैठा के हल्के हाथों से जस्ट दबा देना है। देखो दबा दिया, ये बिल्कुल अटैच हो गया, ये और खुल नहीं सकता क्योंकि ये बिल्कुल टाइट हो गया दोस्तों। तो चलो इसका अब हमें व्हील attachment करना है। ये देखो व्हील का चेम्बर दिया हुआ है, एक दो तीन चार, चार व्हील के लिए चार चेम्बर है दोस्तों। ये देखो इसमें तो हमें चार ऐसा व्हील का सेट दिख रहा है, शायद वो इसी ट्रक का है क्योंकि ये व्हील भी सेम टू सेम है दोस्तों। तो चलो पहले हम एक काम करते हैं, इस चेम्बर में व्हील को बैठा देते हैं। बैठा दिया और देखो दूसरी साइड में भी दूसरी व्हील को भी बैठा दिया। अब क्या करना है दोस्तों, अब हमें हल्के हाथों से यहाँ पे प्रेस करना है दोस्तों। देख लो, ये देखो प्रेस करते ही ये दोनों व्हील कंप्लीट हो गया। देखो कैसे घूम रहा है, बहुत बढ़िया लग रहा है। तो और मुझे और एक प्रॉब्लम यहाँ पे पता चल गया पहले से ही, क्योंकि मुझे जब ये सीढ़ी पहले दिखा था इस बाकेट में तो मुझे क्यों नहीं लग रहा था ये टैंकर का ही सीढ़ी है। दोस्तों देखो यहाँ पे दो छेद मैंने देखा था, तो इस वजह से मुझे हल्का हल्का डाउट हो रहा था कि ये इसी का ही सीढ़ी है। तो चलो एक बार कंफर्म कर लेते हैं ये इसका ही सीढ़ी है कि नहीं। एकदम कंफर्म है इसी का ही सीढ़ी है दोस्तों। oil tanker में तो सीढ़ी होता ही है। तो चलो oil tanker को बिल्कुल attachment कर दिया, इसमें और कोई खराबी या टूटा फूटा कुछ नहीं है। तो चलो इसे भी हम साइड में रख देंगे। साइड में रख दिए। देखो दोस्तों तीन खिलौना हमारा कंप्लीट। और टूटा था ये, ये ट्रक, पुलिस वाला ट्रक था। पुलिस वाला ट्रक का सिर्फ व्हील खुला हुआ था। oil tanker में जैसे हमने व्हील अटैच किया, ये व्हील भी सेम टू सेम अटैच करना है दोस्तों। तो चलो पहले बाकेट के अंदर से व्हील को निकाल लेते हैं। निकाल लिया और ये देखो व्हील चेम्बर में जस्ट बैठा दो हल्के हाथों से। ये देखो बैठा दिया, ये देखो बैठा दिया। अब जस्ट इसे हल्के हाथों से दबा दो। देखो दबाने से ही अटैच हो जाएगा। ये थोड़ा खुल गया, इसे हम फिर से अटैच कर देते हैं। देखो दोस्तों ये देखो कैसे घूम रहा है, बहुत ही बढ़िया लग रहा है। ये पुलिस वाला ट्रक कंप्लीट हो गया दोस्तों। पुलिस ट्रक देखो लिखा हुआ है। तो चलो पुलिस ट्रक को भी हम दूसरी साइड में रख देते हैं auto rickshaw का। ये देखो हमारा चार खिलौना अभी तक कंप्लीट हो गया। अब हमारा पांचवा खिलौना जो है हमारा सबसे पहला मिला हुआ ट्रॉली वाला tractor. इसका सामने का व्हील खुला हुआ था। ये देखो व्हील यही है, ये देखो सेम टू सेम व्हील है। तो चलो इस रॉड वाला व्हील को हमें इस छेद में डालना है। छेद में डालकर दूसरी साइड से निकाल देना है। ये देखो अब इस व्हील को इस रॉड में डाल दो। डाल दिया। ये देखो डालने पर ही ये अटैच हो गया दोस्तों, ये बिल्कुल कंप्लीट हो गया। तो चलो कंप्लीट हो गया तो इसे भी हम साइड में रख देंगे। हम इस साइड में रखेंगे auto rickshaw को। सॉरी auto rickshaw मैं क्या बोल रहा हूँ, उसे देखकर इतना पसंद आया मुझे, उसी का नाम बार बार आ रहा है। उसका व्हील खुला हुआ है, उसे हमें घर जाके ग्लू से अटैच करना है दोस्तों, बाद में हम कर देंगे। तो चलो ये हमारा ट्रॉली वाला tractor रेडी हो गया, तो इसे भी साइड में रख दिया। अब किसकी बारी, अब है हमारा रिक्शा की बारी। रिक्शा का सामने का हैंडल खुला हुआ था, हैंडल तो सामने ही होता है दोस्तों। तो चलो ये देखो हमारा सामने हैंडल है, इसे निकाल लिया बाकेट के अंदर से। अब जस्ट इस हैंडल को छेद में से डाल, छेद में से हल्का हाथों से दबाना है। देखो ये बिल्कुल कंप्लीट हो गया, बिल्कुल कंप्लीट हो गया। तो चलो इसे हम साइड में रख देते हैं, अब इस सामने रख देते हैं दोस्तों, जिससे कि हमें दिखाने में आसानी हो। और ये देखो दोस्तों ये कौन सा खिलौना है, ये है हमारा नैनो, जो कि बिल्कुल बढ़िया कंडीशन में ही मिला था। इसमें कोई खराबी या टूटा फूटा कुछ नहीं था दोस्तों। तो, तो खराबी नहीं था तो हमें इसे भी रख देना है साइड में। और हमारा सबसे प्यारा सबसे कीमती ये है हमारा डॉगी, छोटू सा डॉगी, पप्पी है ये दोस्तों, ये डॉगी का बच्चा है। तो चलो इसे हम साइड में रख देते हैं, इसके ऊपर रखते हैं दोस्तों। देखो सेम कलर है उसका, इसलिए इसको उसके ऊपर छोड़ दिया। और ये देखो दोस्तों आज का हमारा खिलौना, कितना सारा खिलौना मिला है। देखो बाकेट बिल्कुल खाली है। देखो पहले हमें मिला था ये वाला ट्रॉली वाला tractor, उसके बाद मिला था हमें वो auto rickshaw, उसी के पास ही था। और जब हमने घूमा तो देखा ये हमारा कलेक्टिंग बाकेट, कलेक्टिंग बाकेट की पीछे ही था ये हमारा नैनो, और उसके पास था ये हमारा क्या बोलते हैं इसे, रिक्शा, और उसके ऊपर था, पेड़ के ऊपर ये था हमारा एक्सक्यूवेटर। और दोस्तों दूसरी साइड जब हमने देखा तो हमें पहले नज़र में आया था वो पुलिस वाला ट्रक, और सॉरी पुलिस वाला ट्रक बाद में नज़र में आया था, ये टैंक हमें नीचे नज़र में आया था। टैंक लेने हम जब जाने ही वाले थे, पेड़ के ऊपर देखा तो ये हमारा वो पुलिस वाला ट्रक पहले देखा था, उसके बाद दिखा था ये oil tanker ट्रक। तो चलो दोस्तों आज हमने ढूंढा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, टोटल आठ खिलौना। तो हमारा आठ खिलौना मिला था, वो भी सामने का व्हील, किसी का पीछे का व्हील, किसी का सभी व्हील खुला हुआ था, सब हमने अटैच कर दिया, बिल्कुल कंप्लीट कर दिया। दोस्तों ऐसी मज़ेदार वीडियो हर रोज़ आते हैं, हर रोज़ हमारे चैनल में सब मज़ेदार वीडियो आते हैं। प्लीज़ हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। गारंटी देता हूं आप लोगों को कि आप लोग एंटरटेनमेंट होके ही जाएंगे हमारे चैनल से। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो देखते वक्त वीडियो को एक लाइक करें, और जो दोस्त हमारे चैनल में नए विजिट किए हुए हो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों, बाय बाय।